नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vishal Parihar. आज आप लोगों के लिए एक नया एक टर्म जो है वो सामने आ रहा होगा, that is uniform civil code. ये uniform civil code kya hai, इसको हम एक और टर्म बोलते हैं जिसको हम बोलते हैं common civil code, हिंदी में जिसे बोलते हैं दोस्तों समान नागरिक संहिता। ये नया शब्द नहीं है, अब ये शब्द पिछले एक दो साल से छुपा हुआ था, फिर से सामने आ गया है। बेसिकली इसका मतलब क्या होता है, और दो फोटो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है केपी मौर्य और बाकी अमित शाह जी। हुआ क्या दोस्तों, अब ये हाल ही में ये एक न्यूज में आई जिसमें बात बोला, जो अगर होम मिनिस्टर अगर किसी भी देश के कोई बात को बोलते तो वो इंपॉर्टेंट न्यूज बनती है। इन्होंने बोला कि उत्तराखंड सरकार जो है वो एक पायलट प्रोजेक्ट की तरह uniform civil code है वो स्टार्ट कर चुकी है और अब हम उसको जल्दी ही हम इस पर काम कर रहे हैं, जल्दी ही पूरे देश में हम uniform civil code करेंगे और उत्तर प्रदेश के लिए इन्होंने भी कहा है। तो अब ये uniform civil code होता क्या, सबसे पहले हम दोस्तों इसके बारे में जानते हैं, फिर ये सारी की सारी चीज समझेंगे हम। तो दोस्तों uniform civil code kya hai, देखो एक सेकेंड जरा, हम्म ओके। तो अपने पास ये हम आर्टिकल, एक न्यूज आर्टिकल में से हमने से निकाला है कि अमित शाह जी ने कहा है राम मंदिर, सीएए, ट्रिपल तलाक, आर्टिकल 370 डन, ये हो चुका है, now it's turn for uniform civil code. Important बनता है तो टर्म से ही हमें पता चलता है यूनिफॉर्म का मतलब सबकी बात कर रहे हैं, सिविल कोड का मतलब ऐसे नियम जो सबके लिए हैं, ऐसे नियम जो सबके लिए हैं, मतलब with the implementation of uniform civil code, इसके इंप्लीमेंटेशन होने से issues like marriage, divorce, succession, उत्तराधिकारी कौन होगा, adoption will come under common law in the country. यानी कि अब ये सारी की सारी चीजें सिर्फ एक कॉमन लॉ से होंगी। आप चाहे किसी भी धर्म के हो, आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, किसी भी धर्म से हो, अब आप सबके लिए एक ही कोड जब बन जाएगा, एक ही नियम हो जाएगा, तो इसी को बोला जाता है uniform civil code. अब उस मुद्दों में ये सारे के सारे जो मुद्दे हैं, कुछ भी मुद्दा हो, मतलब ये तो एग्जाम्पल के तौर पर है, कुछ भी मुद्दा हो उन सब के लिए एक ही नियम होगा सभी लोगों के लिए। And there will be no separate system on the basis of religion in these matters, और कोई सेपरेट सिस्टम नहीं होगा इन मैटर्स पर। अभी तक दोस्तों क्या होता आ रहा है वो ये है कि अगर कहीं शादी होती है दोस्तों, तो शादी में हिंदू मैरिज एक्ट एक अलग भूमिका निभाता है, जैसे उसका फिर बाकी लॉ से लेना देना नहीं होता है। जब शादी हो जाती है उसके बाद जब तलाक होता है तो पंडित को साथ में लेकर आते हैं, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं। हर एक धर्म में अलग-अलग चीजें ऐसी होती हैं। सेम एज मुस्लिम धर्म की अलग चीजें होती हैं और पारसी अलग, ईसाई अलग, सबके अपने अपने धर्म में अलग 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 छोटे छोटे नियम होते हैं, उनको अभी तक माना जाता है।
अब इन सब के लिए हो जाएगा ये नियम। अब इस नियम को कैसे किया जा सकता है? तो हमारे संविधान में दोस्तों आर्टिकल 44 है of the constitution gives power, वो पावर देता है टू द रूलिंग गवर्नमेंट, जो भी सरकार है मौजूदा, to impose the civil code, वो इस सिविल कोड को इंपोज कर सकती है, व्हिच कैन बी इंप्लीमेंटेड, जिसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है once passed through the parliament, जब ये पार्लियामेंट में पास हो जाएगा। सवाल अब यह है कि दोस्तों कि uniform civil code के आने से फायदा होगा या फिर नुकसान होगा। अगर फायदा होता तो शायद ये बहुत पहले से आ जाता, अगर नुकसान होगा तो शायद बेकार हो जाएगा। ऐसा नहीं है, हम दोनों मुद्दों को समझेंगे क्योंकि ये अब पॉइंट जो आया है दोस्तों एक बहुत बड़ी डिबेट का पॉइंट आया है और मैं चाहता हूं कि आप ऐसे सभी लोग इंटेलेक्चुअल हैं और आप अपनी डिबेट में यहां कमेंट बॉक्स पर लिखकर अपने विचार जरूर दीजिएगा। हम बात करें दोस्तों अपने कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिएम्बल की, जो प्रस्तावना होती है, तो एक चीज हमें ओवरऑल समझ में आती है दोस्तों, वो ये आती है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें पावर देता है एक वर्ड को लेकर जो होता है सेक्युलरिज्म। सेक्युलरिज्म का मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह होता है कि हमारे देश में हर एक धर्म को फॉलो करने वाले जो व्यक्ति हैं, चाहे आप किसी भी धर्म को फॉलो करते हैं, अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं तो आपके पास पूरा का पूरा अधिकार है, आप अपने धर्म से रिलेटेड जो फॉलो करना चाहते हैं, जैसे नियम वो पूरा कर सकते हैं, आपको पूरी आजादी होती है। ये कहलाता है सेक्युलरिज्म। हर एक व्यक्ति को उसके धर्म को अपनाने की, उसे धर्म में जो प्रैक्टिसेस हैं उसको अपनाने की पूरी की पूरी आजादी होती है, अच्छे तरीके से, रिस्पेक्टफुल तरीके से, पूरे तरीके से। ये होता है सेक्युलरिज्म। तो क्या uniform civil code आने से क्या हम उस सेक्युलरिज्म पर रोक नहीं लगा रहे? क्या uniform civil code आ गया तो फिर तो आप चाहे किसी भी धर्म से हो, कुछ भी आप किस किसी भी धर्म को फॉलो करते हो, अगर कोई भी कुछ भी मुद्दा होता है, कोई परेशानी समस्या आती है, अगर वो कोर्ट में जाता है तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही नियम के आधार पर होगा। तो अब दो चीजें थोड़ी कॉन्ट्राडिक्ट हो गई हैं हल्की हल्की सी, अब ये डिबेट में डेफिनेटली आएगा। अभी ये चीज बिल्कुल नई नई है। मैं चाहता हूं दोस्तों आप में से सभी लोग अपने अपने विचार जरूर रखें, सेक्युलरिज्म को भी दिमाग में रखते हुए वो भी, और साथ में अगर हम देखें तो इसका इंप्लीमेंटेशन होता है तो ये भी। अब ये चीज काफी नई हो जाएगी दोस्तों। मैं आपको इसके बारे में एक चीज और बताना चाहूंगा। ये आपको एक कटिंग मैंने लगाई है दोस्तों, आपकी द प्रिंट की है, आ, धामी जो सरकार उत्तराखंड सरकार की है, सरकार है, starts work on Uttarakhand own uniform civil code. इन्होंने खुद के uniform civil code से काम करना यहां पर शुरुआत कर दिए। एक्चुअली ये ना ये पायलट प्रोजेक्ट की तरह वहां पर चलाया गया था। ये बात है अभी पिछले महीने की बात है तकरीबन, I am not sure शायद 24-25 मार्च के 25 मार्च लिखा हुआ ये रहा। हाँ, मैं जब इसकी कटिंग ले रहा था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च 2022 की कटिंग है, है ना। तो ये तब की बात है और तब इन्होंने पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर उसे चलाया था और अब ये धीरे धीरे करके आगे इस पर वर्क हो रहा है। तो इस पर वर्क हो रहा है तो डेफिनेटली अब चीजें हैं। तो देखो क्या क्या इसमें से पॉइंट आते हैं, मैंने उनको हिंदी में लिख दिया, अच्छे से सबको समझ में आएगा। इसका मतलब हो गया देश में रहने वाले सभी नागरिक के लिए एक जैसा कानून, चाहे वो किसी भी धर्म से हो, सबके लिए एक जैसा कानून होगा। Point number one. Point number two है, शादी होती है, तलाक होता है, जमीन जायदाद के कोई भी इशू होते हैं, उनके बंटवारे की बात होती है, उन सभी में सभी में एक जैसा ही कानून होगा। ऐसा नहीं होगा कि आप किसी पर्टिकुलर धर्म से तो आपके धर्म में कुछ और तरीके की चीजें होती हैं तो आप वो फॉलो करते चले आ रहे हैं, किसी और में कुछ और होता है तो वो फॉलो करते चले आ रहे हैं। मैं उसमें कुछ पॉजिटिव बताता हूं। अब मैं एक पॉजिटिव चीज जो हो सकती है वो ये हो सकती है दोस्तों कि अभी तक जो आरोप लग जाते थे कि आप पर्टिकुलर किसी रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं या फिर पर्टिकुलर किसी रिलीजन का आप फेवर कर रहे हैं, वो फेवर अब नहीं हो सकता। किसी एक प्रकार के धर्म को लेकर सरकार या कोई चीजें हैं वो नहीं हो सकती। जो फेवर वाली बात होती है बायस्ड नहीं हो सकते, क्योंकि अब सभी के लिए सेम ही कानून बन जाएगा। तो ये एक अच्छी चीज हो सकती है, बट मैं वही बात कहूंगा, ये डिबेट वाली बात है, क्योंकि जब सेक्युलरिज्म वाली एक बात आती है वो एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट जरूर करेगी। तो सिर्फ एक ही बात नहीं होगी, बातें बाकी भी होंगी। तो मैं चाहूंगा कमेंट बॉक्स पे जरूर आप बताइएगा। तो एक ये चीज हो जाएगी, चलो ठीक है, हमारे सामने आ गया। दूसरी तीसरा पॉइंट आता है, अभी क्या होता है हमारे देश में सभी धर्मों के लिए अलग-अलग पर्सनल लॉ है। वो पर्सनल लॉ अलग-अलग होने की वजह से जो हमारी अदालतें हैं वहां पर भी केसेस बहुत ज्यादा पेंडिंग हो जाते हैं। कोई केस लगा हुआ है वो चले जा रहा है, चले जा रहा है, क्यों? क्योंकि इंडियन का जो कॉन्स्टिट्यूशन लॉ या नियम है वो कुछ और कह रहा है और पर्सनल लॉ जो है वो कुछ और कह रहा है, जिसकी वजह से दोस्तों बहुत से मुद्दे कहीं सॉल्व ही नहीं होते, फिर वो पेंडिंग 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 केसेस आगे चलते चले जाते हैं। तो ऐसी चीजें जो कि थोड़ी बेनिफिट में हो सकती है, हमारे सामने आएगा। दोस्तों एक सवाल और इसका जवाब मैं खुद ही दे देता हूं, वो ये है, हमारे देश में क्या आपको पता था कि कोई एक ऐसी स्टेट है क्या जहां पर ये ऑलरेडी uniform civil code, जिसे हम common civil code भी कहते हैं, क्या ऑलरेडी ये लगा हुआ था? तो इसका जवाब है जी हां, बिल्कुल। गोवा एक ऐसी स्टेट है दोस्तों जिसमें पहले से ही, जिसमें पहले ही से ही दोस्तों uniform civil code चलता है। ये रहा, गोवा में पहले से ही ऐसा था और ये काफी टाइम से है, मतलब आज से नहीं है, बहुत टाइम से है, जब पुर्तगाल हुआ करते थे तब से है। तो गोवा में इनफैक्ट बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो कि देश में बाकी जगह कहीं बैन है, नहीं बैन है, बट गोवा में चलते हैं, है ना। तो वो काफी सारी चीजें ऐसी हैं। तो अब ये दोस्तों एक पॉइंट है, मुझे उम्मीद है आपको समझ में इतना तो आ गया होगा uniform civil code क्या होता है।
अब मैं आपको देता हूं दोस्तों, कमेंट बॉक्स पर आप जरूर डिस्कशन करिएगा, मैं जरूर देखूंगा कि इस uniform civil code से क्या फायदे होंगे या क्या इससे नुकसान होंगे। एक डिबेट है, एक हेल्दी डिबेट रखिएगा। किसी एक पर्टिकुलर अगर, अगर आप धर्म से हैं तो इसमें कोई झगड़ा या उस तरीके से मत करिएगा। एक इंटेलेक्चुअल होकर आपको इसके डिस्कशन को आगे बढ़ाना एक हेल्दी डिस्कशन में। बाकी वीडियो कैसा लगा आप मुझे बताइएगा, अच्छा लगा बढ़िया लगा तो लाइक बटन में प्रेस करके मुझे जरूर बताना कि जी सर अच्छा लगा, और इसको शेयर कर दो दोस्तों अपने बाकी साथियों के साथ, उनके साथ भी डिस्कशन आप अच्छे से हेल्दी कर सकें। इसके अलावा दोस्तों आप पढ़ाई कर रहे हैं तो क्वेश्चन तो डेफिनेटली बनेगा, एक क्वेश्चन तो गोवा वाला मैंने आपको बता दिया, बाकी क्वेश्चन धीरे-धीरे आपके आते जाएंगे, वो आप सीखते जाएंगे। तैयारी करते करते दोस्तों अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो अनअकैडमी पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरा नाम ढूंढ के Vishal Parihar, और मुझे आपको मैं मिल जाऊंगा तो मेरी प्लस क्लासेस भी देख सकते हैं। इनके अलावा किसी की भी आपको क्लासेस देखनी है, प्लस का सब्सक्रिप्शन या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप इस कोड का इस्तेमाल करके AVP10, इस कोड का इस्तेमाल करके दोस्तों आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। आपको वहां पर हमेशा 10% ऑफ आपको जो है वो मिल जाएगा, चाहे आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन हो दोस्तों, चाहे फिर वो प्लस का सब्सक्रिप्शन हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आप में से सभी लोग english की तैयारी करने के लिए किताबें चाहिए तो 15 E-BOOKS का एक कॉम्बो भी है, बैंकर कॉम्बो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर आप इसको भी परचेस कर सकते हैं। This is for you. खत्म करते हैं दोस्तों वीडियो को, मिलेंगे अब आपसे हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय Bharat। Thank you very much दोस्तों, थैंक यू।